Bharat Samachar आपके साथ मैं हूं स्वाति श्रीवास्तव। 2022 की विदाई, 2023 की तैयारी। दिल्ली, UTTAR PRADESH, उत्तराखंड में जश्न की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। 2023 की तैयारियों को लेकर सुरक्षा खड़ी है, सज रही है सड़कें, जश्न में डूबे हैं लोग। जश्न 2023 की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और ऐसे में चारों तरफ तैयारियां पूरी हो चुकी है। पुलिस प्रशासन अलर्ट हो चुका है नए वर्ष के स्वागत के लिए, क्योंकि पुराना साल जाने को तैयार है। आज 31 दिसंबर है और कल 1 जनवरी, और ऐसे में सड़कों को सजाया जा रहा है। 2022 की विदाई की तैयारियां और 2023 के आगमन को लेकर स्वागत के लिए तमाम तैयारियां की जा रही हैं और इसको लेकर पुलिस प्रशासन भी पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। चाहे बात दिल्ली की कर ले, उत्तराखंड की कर ले, UTTAR PRADESH की कर ले, तीनों ही राज्यों में अलग अलग व्यवस्थाएं और देश भर में नए साल के जश्न को लेकर तैयारियां जोरों पर है और साथ ही साथ कानून व्यवस्था के मद्देनजर भी तैयारियां काफी ज्यादा देखने को मिल रही हैं। जगह जगह पर पुलिस प्रशासन सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर चुका है और ऐसे में सड़कों को भी सजा दिया गया है। अगर उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पर देश ही नहीं बल्कि विदेशों से पर्यटक पहुंचते हैं। जाम जैसी स्थितियों से निपटने के लिए भी पर्याप्त इंतजाम किए गए हैं। और संजय का रुख करेंगे इस वक्त और ज्यादा जानकारी देंगे संजय हमें। संजय, 2022 जाने को है और देखिए नए साल आने को है। नए साल के स्वागत की तैयारियों के लिए तैयारियां काफी जोरदार तरीके से दिख रही हैं। पुलिस प्रशासन सभी पूरी तरीके से चौकस नजर आ रहे हैं। क्या कुछ देख पा रहे हैं संजय?
बिल्कुल साथी, मैं बताऊं आपको कि 2022 की विदाई है और 2023 का आगाज है। ऐसे में देर शाम से ही राजधानी लखनऊ समेत चाहे मेट्रो सिटीज हो या फिर महानगर, सब जगह पे जश्न की तैयारियां हैं और नए वर्ष को उत्साह के रूप में लोगों को मनाने की तैयारियां हैं। और यही वजह है कि बड़े होटल हो या छोटे होटल, लगभग सारी जगहों पर बड़े आयोजन किए जा रहे हैं। लेकिन उसको देखते हुए जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने भी जो बंदोबस्त है वो पुख्ता किए हुए हैं। तमाम जगह पर डाइवर्जन की व्यवस्था रखी गई है। तमाम जगह ऐसी जगह है जहां पर एंट्री ही बैन कर दी गई है, वहां से जो वाहन है उनको निकलने के लिए बंद कर दिया गया है। लेकिन इसके बीच में एक बड़ी खबर यह भी है कि पुलिस प्रशासन ने यह भी तैयारी की है कि जश्न के माहौल के बीच में अगर तमाम हुड़दंगी जो शराब पी करके सड़कों पर हंगामा करते हैं उनकी भी खैर नहीं है। इसको लेकर के भी तमाम चेक पोस्ट बनाए गए हैं, तमाम जगह के रास्तों को डाइवर्ट किया गया है। रात 2 बजे तक पुलिस पूरी तरीके से निगरानी करने वाली है, ड्रोन लगा करके भी निगरानी की जा रही है। तो ऐसे तमाम शरारती तत्वों को भी की खैर नहीं होगी। अगर सड़कों पर वो उतर करके हुड़दंग या स्टंटबाजी करते हुए नजर आए तो उन पर भी कार्रवाइयां लगभग लगभग तय है।
बिल्कुल जी संजय, राजधानी लखनऊ का अपना ही एक नज़ारा होता है, अलग ही तैयारियां होती है।
स्वाति,
देखिए पुलिस भी पूरी तरीके से तैयार हैं और भी बहुत सारे इंतजाम किए गए हैं। कोरोना ने भी लेकिन दस्तक दे दी है। संजय, कोरोना को देखते हुए और क्या कुछ विशेष चीजें इस बार देखने को मिल रही है?
विशेष तौर पर कोरोना को लेकर के एयरपोर्ट हो या फिर रेलवे स्टेशन, जिस तरीके से विभागों से जानकारी आ रही है वहां पर अलर्ट कर दिया गया है कि नए वर्ष के मनाने के लिए तमाम लोग यहां से बाहर जा रहे हैं और बाहर से भी तमाम लोग अपने परिजनों से मिलने नए वर्ष पे घर पहुंच रहे हैं, अपने लखनऊ पहुंच रहे हैं। तो ऐसे में उनकी निगरानी करना की जा रही है। टीमें बढ़ा दी गई है, 29 से अब 52 लोगों की जो टीमें हैं वो लगा दी गई है। रैंडम जांच की जाएगी, संदिग्ध या लक्षण वाले कोविड के मरीजों पर पूरी तरीके से नजर रखी जाएगी। अगर कहीं लक्षण नजर आते हैं और वो जांच में पॉजिटिव पाया जाता है तो ऐसे में 14 दिन का आइसोलेशन में रखा जाएगा उनको। तो कोविड के प्रोटोकॉल का भी पालन कराने के लिए निर्देश दिए गए हैं। तमाम होटल्स जहां पर आयोजन किए जा रहे हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये निर्देश जारी किए गए हैं कि कोविड के प्रोटोकॉल का पालन जरूर किया जाए, कोविड के फैलाव ना हो सके, इस पर सबकी जो है नजरें लगातार बनी हुई है। स्वाति।
ठीक है संजय, जुड़े रहिए आप हमारे साथ। तो जश्न 2023 की तैयारियों को लेकर तमाम चीजें देखने को मिल रही हैं। पूरे UTTAR PRADESH भर में इसको लेकर तमाम तैयारियां की गई है। जगह जगह पर सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ा दिया गया है। साथ ही साथ कानून व्यवस्था से किसी भी तरह का कोई खिलवाड़ ना हो पाए, इसको लेकर भी तैयारियां पूरी। आप देखिए जगह जगह चेक पोस्ट बनाए गए हैं, वाहनों पर भी नजर रखी जा रही है, किसी अवैध गतिविधि को अंजाम न दिया जा सके। 2022 जाने को है और 2023 दस्तक दे रहा है और ऐसे में तमाम तैयारियों के बीच नए साल के जश्न को लेकर लोग पूरी तरीके से अब जुट चुके हैं। पड़ोसी राज्य अगर उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पर भी तैयारियां काफी ज्यादा देखने को मिल रही हैं। देशी नहीं बल्कि विदेशी सैलानी भी यहाँ पर पहुंचते हैं और ऐसे में जो होटल्स हैं वो पूरी तरह से बुक हो चुके हैं। मसूरी समेत तमाम जिलों को बेहतर तरीके से सजाया गया है और सुरक्षा व्यवस्था, कानून व्यवस्था के मद्देनजर काफी चुस्त और दुरुस्त देखी जा रही है। तो बस कुछ ही घंटे बाकी रह गए हैं नए साल के आगमन को लेकर। कुछ ही घंटों के बाद नया साल जिसका आगमन होगा और नए साल के स्वागत के लिए जोरदार तैयारियां की जा रही हैं। और हमारे साथ हमारे अलग अलग सहयोगी जुड़ चुके हैं। हमारे साथ संजय जुड़े हुए हैं लखनऊ से, हमारे साथ कुमार पुष्कल दिल्ली से जुड़े हैं और पंकज देहरादून से जुड़े हुए हैं। संजय से हम बातचीत लगातार करें। एक बार रुख करेंगे हमारे सहयोगी पुष्कल का दिल्ली से। पुष्कल, दिल्ली में क्या कुछ तैयारियां चल रही है नए साल के आगमन को लेकर?
पुष्कल को शायद मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, पंकज का रुख करते हैं। पंकज, आपके पास क्या जानकारियां हैं, कितनी तैयारियां चल रही, क्योंकि देश ही नहीं बल्कि विदेशों से लोग पहुंचते हैं उत्तराखंड में।
बिल्कुल, और अगर कहा जाए तो नैनीताल और जो मसूरी है उसमें पूरी तरीके से गाइडलाइन बिल्कुल तरीके से लागू कर दी गई है और कह दिया गया है वही लोग इन डेस्टिनेशन पर पहुंचेंगे जिनके होटल्स जो हैं वो पहले से बुक होंगे। ऐसा नहीं कि लोग न्यू ईयर मनाने सड़कों में रात बिता रहे हैं, ऐसी स्थिति नहीं होने दी जाएगी। उन जो अगर जिनकी बुकिंग होगी वही मसूरी तक पहुंच पाएंगे। इन तमाम चीजों के लेकर निर्देश दिए गए हैं अधिकारियों को और वो उसका पालन भी कर रहे हैं। दूसरी बात, न्यू ईयर किस तरीके से मनाया जाए उसको लेकर अभी जो तमाम होटल्स हैं उनको भी 24 घंटे खोलने के लिए या फिर जो खाने के रेस्टोरेंट हैं उनको भी 24 घंटे खोलने के आदेश हो गए, बार्स को 24 घंटे खोलने के आदेश हो गए हैं। लेकिन केवल जो बचा है वो केवल वही बचा हुआ है कि उसमें जो शराब की दुकानें हैं उनको नहीं खोला जाएगा। तो ये तमाम चीजें हैं जिनको लेकर आज फैसला है और न्यू ईयर है और न्यू ईयर को लेकर जिस तरीके से तमाम कोशिशें होनी हैं, जो तमाम सुरक्षा व्यवस्थाएं हैं वो तमाम चीजें हो रही हैं। और क्योंकि हमारे पास हिल स्टेशन इतने महत्वपूर्ण हैं, चाहे नैनीताल है चाहे मसूरी है, ये अपने आप में बेहद वर्ल्ड क्लास स्टेशंस हैं जिनमें लोग आते हैं। और ठंड हम क्योंकि मसूरी की तलहटी पर हैं तो यहाँ पर भी ठंड उतनी ही पड़ रही है, लेकिन मसूरी में कुछ ज्यादा गर्माहट के साथ साथ ठंड का मजा लेने पर्यटक पहुंच रहे हैं। लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो कोशिश यही है कि जो 2023 का जो नया साल है उसको किस तरीके से मनाया जाए और तमाम चीजों को देखते हुए सारे निर्देश दिए गए हैं।
जी, आपके पास मैं वापस लौटूंगी। पंकज, हमारे सहयोगी कुमार पुष्कल भी जुड़े हुए हैं, दिल्ली से रुख करेंगे कुमार पुष्कल का। पुष्कल, आपके पास क्या तस्वीरें 2023 को लेकर?
देखिए स्वाति, अगर दिल्ली की बात करें तो तैयारियां लगभग दिल्ली में पूरी हो चुकी है। चूंकि जो दिल्ली का दिल है कनॉट प्लेस, उसको पूरी तरह कॉर्डन ऑफ कर लिया गया है दिल्ली पुलिस की तरफ से। अब जिसके पासेज हैं उन्हें ही इनर सर्किल में आने दिया जाएगा। चूंकि शाम 6 बजे के बाद कोई कनॉट प्लेस में गाड़ी लेकर इंटर नहीं कर सकता है। अगर बाहर निकलना का रास्ता तो जरूर मिलेगा, लेकिन अंदर आने के लिए उन्हें पासेज लेने पड़ेंगे। डीसीपी ट्रैफिक जो है वो पासेज इशू कर रहे हैं, जिनके होटल्स रेस्टोरेंट बुक हैं उन्हें ही कनॉट प्लेस में आने दिया जाएगा। सबसे बड़ी बात है। और सबसे बड़ी बात है कि जो मेट्रोज की बात करें तो मेट्रोज को 9 बजे के बाद मेट्रोज में एंट्री नहीं होगी, लोग अंदर नहीं जा पाएंगे। 9 बजे के बाद मेट्रोज के दरवाजे बंद हो जाएंगे और साफ तौर पे एक तरह से कड़े गाइडलाइंस हैं दिल्ली में कि किस तरह से नया साल मनाया जाए। लोग हुड़दंगई जो लोग करते हैं, इस तरह के लोग, उन पर लगाम लगाई जाएगी।
बिल्कुल, ऐसे लोगों पर कड़ी निगाह रखी जाएगी।
शराब पीकर जो गाड़ी चलाते हैं उन पर भी लगाम लगाई जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है।
जी ठीक है, कुमार पुष्कल और पंकज आप बने रहिए हमारे साथ। संजय, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी देने के लिए। तो 2022 की विदाई और 2023 को लेकर तैयारियां पूरी, और देखिए ऐसे में जाम से निजात पाने के लिए भी तमाम तैयारियां। और लखनऊ से बड़ी खबर है, पुलिस ने नए साल के आयोजन को लेकर।